सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और बेल आइकोन को दबाईए हमारी लेटेस्ट प्रीडियो सबसे पहले देखने के लिए कासी लेहर तालाव में कमल के फूल पर उस समय का मौसम कैसा था थंडी थंडी हवा चल रही है नन्नी नन्नी बुनियों की फार पड़ रही है बादल गर्ज रहे है बिज़्दी कड़प रही है जरना जर रहे है इतना सुन्दर समय था कोई अलकों कों की आवाज कर रही है पपिया पिहों पिहों की रट लगाए है बिज़्दीयों सियार आवाज सुना रहे है सिंख दहाण रहे है सहाव के दसने इतना सुन्दर समय था शत्गुरु इस समय प्रगट हुए का सिंदेर ताला उपर बोर शत्गुरु कवीर साहेव की यहू बोर शत्गुरु कवीर साहेव की यहू पैसे जहां की निकालनी चाहिए थी लेकिन आमने निकाली नहीं क्योंकि मैं ऐसे ही समझागे श्री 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 शत्गुरु प्रगट इस सम्राट जिस समय कमल पूल पर आए है बड़ा सुंदर मोशम्था कोईल कूँ कूँ कर रही है पपिया पियू-पियू की रटन लगाए है पंद्रे सो पच्पन खाट थे जेश्ट पूण मासी को शत्गुरु करगट रहे अन दबके बादल करजे पूनन के जड़नाग रहे जेख शुदीपूण मासी को शत्गुरु करगट रहे कर रुदाद रहे बहुत ही मेरे बंद्गों प्रेम का समय इधर में नीरु नीमा नाम के दो जुलाई परवार के दफपती थे नीमा कहने लगी नीरु हमारे कोई शंतान नहीं है मैं बड़ी दुखी हूँ आज ना हो तो चलो भ्रमण के लिए चला रहे हैं भूमने के लिए चला रहे हैं तुम हमारे सास में चलो मेरा आंगर में मन नहीं लग रहा है नीमा अपने पिया नीरु का दामन पकड़ के बोली कि मेरो अगना में मन नहीं लग रहो है बोले बालबा तीरो अगना में मन नहीं लग रहो है बोले बालबा तीरो अगना में बन नहीं लग रहो है मेरे बालबा झाल झाल झाल